हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है मध्यप्रदेश बुलेटिन में। आज हम लोग 10 मिनट में एक नंबर पक्का करने वाले हैं। आज हम लोग बात करेंगे मध्यप्रदेश के प्रमुख जलप्रपात यानी कि झरने यानी कि waterfall. तो देखेंगे हम लोग मध्यप्रदेश में कितने waterfall हैं, कहां कहां पर है, क्या लोकेशन है, कौन सा हमारे मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा waterfall है। यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं वो waterfall किस नदी पर है। बस दस मिनट का ये वीडियो है, दस मिनट का वीडियो आपके आने वाली एग्जाम में मध्यप्रदेश की कोई सी भी एग्जाम हो वहां पर एक नंबर पक्का हो जाएगा। तो दस मिनट में एक नंबर पक्का। आइए तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कपिल धारा जलप्रपात की। दोस्तों ये कपिल धारा जलप्रपात कहाँ है? जैसा कि आपको पता है नर्मदा नदी जो है वो अमरकंटक से निकलती है, यानी कि अनूपपुर जिले से निकलती है अमरकंटक से। तो अमरकंटक में ही आपको यहाँ पर जो पहला जलप्रपात देखने को मिलेगा वो है कपिल धारा जलप्रपात। नर्मदा नदी पे बना हुआ है, अमरकंटक से छह किलोमीटर दूरी पे बना हुआ है। इसकी ऊंचाई जो है वो है चौबीस मीटर, चौबीस मीटर ऊंचा बना हुआ है और कपि मुनि के नाम पर इसका नाम पड़ा है कपिल धारा जलप्रपात। कपिल मुनि के नाम पर पवित्र तीर्थ स्थल कहते हैं इसे, पवित्र तीर्थ स्थल कहते हैं। अनूपपुर जिले में अमरकंटक ये पड़ता है, ठीक है, अमरकंटक में पड़ता है नर्मदा नदी पर कपिल धारा जलप्रपात। फिर बात करेंगे दुधधारा जलप्रपात। ये दुधधारा जलप्रपात भी कपिल धारा के जस्ट पास में ही अमरकंटक में आपको देखने को मिलेगा। कपिल धारा जलप्रपात एक किलोमीटर दूरी पर है, ठीक है, ये कपिल धारा से एक किलोमीटर दूरी पर है, पंद्रह मीटर ऊंचा है और इसे दुर्वासा ऋषि के नाम पर, ध्यान रखिएगा दुर्वासा ऋषि के नाम यहाँ पर इन्होंने तपस्या करी थी, इसी कारण इसे दुधधारा जलप्रपात कहते हैं। और ये भी एक क्या है, पवित्र तीर्थ स्थल है। दुर्वासा ऋषि ने यहाँ पर तपस्या, तपस्या यहाँ पर की थी और यह भी एक क्या है, पवित्र स्थान है, इसको आपको याद रखना होगा। तो कपिल धारा जलप्रपात और दुधधारा जलप्रपात कहाँ पर है? अमरकंटक, ठीक है, नर्मदा नदी पे बने हैं अमरकंटक पे। इसके बाद बात करेंगे सहस्त्रधारा जलप्रपात, ठीक है, सहस्त्रधारा जलप्रपात जो है ये भी नर्मदा नदी पर पड़ा है, बना है राजपुर गांव में। कहां पे बना है? गांव का नाम पूछा जा सकता है, राजपुर गांव में बना है, महेश्वर में बना है और जिला खरगोन में बना है, ठीक है। इसकी ऊंचाई मात्र आठ मीटर है और यह सहस्त्रबाहु ने नर्मदा के प्रभाव को अपनी हजार भुजाओं से रोक दिया था। सहस्त्र अर्जुन की आपने सुना होगा, है वंश का एक प्रतापी शासक था सहस्त्र अर्जुन, उसी के वंशज हुए अवंती, उसी के वंशज हुए बित्रीहोत। अवंती के नाम पर अवंती का नाम, अवंती राजा के नाम पर ही अवंती पड़ा था, यानी कि उज्जैन का नाम जो महाजनपद थी उसका नाम अवंती पड़ा था। तो ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, राजपुर गांव महेश्वर जिला खरगोन में आपको सहस्त्रधारा जलप्रपात देखने को मिलेगा। फिर धुआंधार जलप्रपात की बात करें तो नर्मदा नदी पर धुआं जल धुआंधार जलप्रपात आपको भेड़ाघाट जबलपुर से पच्चीस किलोमीटर दूरी पर देखने को मिलेगा।
और यहीं पर ध्यान रखिएगा सफेद संगमरमर के पत्थर मिलते हैं। और यहीं पर चौसठ योगिनी मंदिर, चौसठ योगिनी, चौसठ योगिनी मंदिर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कलचुरी राजाओं ने बनवाया था, कलचुरी नरेशों ने बनवाया था। ध्यान रखिएगा चौसठ योगिनी मंदिर आपको देखने को मिलेगा भेड़ाघाट यानी कि जबलपुर में। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे बहुती जलप्रपात। बहुती जलप्रपात जो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सेलर नदी पर, टोंस की सहायक नदी सेलर नदी पर रीवा में बना हुआ है। कहां पे बना हुआ दोस्तों? रीवा में बना हुआ है और सिरमौर तहसील में। तो आपसे तहसील पूछा जा सकती है किस तहसील में बना है? सिरमौर तहसील रीवा में बना हुआ है बहुती जलप्रपात। ये मध्यप्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, एक सौ अंठानवे मीटर ऊंचा, 198 मीटर ऊंचा ये बहुती जलप्रपात जो है मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा जलप्रपात है। अब बात करेंगे चचई जलप्रपात, ये भी बीहड़ नदी पे बना हुआ है, बीहड़ नदी पर रीवा में बना हुआ है, 130 मीटर ऊंचा है। ये पहले मध्यप्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात हुआ करता था, पर यह अभी दूसरे नंबर पे आता है। मध्यप्रदेश का सबसे दूसरे नंबर का ऊंचा जलप्रपात है और भारत की सबसे ज्यादा एकल बूंद वाले झरने में गिना जाता है, ठीक है। ये क्या गिना जाता है? भारत की सबसे ज्यादा एकल बूंद वाले झरनों में इसे गिना जाता है। तो याद रखिएगा चचई जलप्रपात भी रीवा में है, बीहड़ नदी पर, और बहुत ही जलप्रपात जो है वो सेलर नदी पर है, और सेलर जो है वो टोंस की सहायक नदी है। चलिए आगे बढ़ेंगे अब हम लोग, आगे देखेंगे केवटी जलप्रपात। केवटी जलप्रपात दोस्तों महाना नदी पर बना, महाना की सहायक नदी बीहड़ नदी की सहायक नदी महाना पे बना हुआ है, आ, महाना नदी पे बना हुआ है जो बीहड़ की ही सहायक नदी है, रीवा में बना है। ऊंचाई नाप नहीं पाए, पता नहीं है इसकी ऊंचाई क्या है। ये भारत का 24वां सबसे ऊंचा जलप्रपात है और मकर संक्रांति पर यहाँ पर मेला लगता है। ध्यान रखिएगा केवटी जलप्रपात कहां पर है दोस्तों? रीवा पर है, महाना, महा, महाना नदी पर है। चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पर है, राजस्थान के भैंसरोडगढ़ जिला कोटा में पड़ता है। इसकी ऊंचाई 18 मीटर है। राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ध्यान रखिएगा राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। बहुत ही सुंदर जलप्रपात है, आप फोटो में देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर जलप्रपात है। चंबल नदी पे बना है। कहां पे बना हुआ है? भैंसरोडगढ़ जिला कोटा राजस्थान में बना है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, अगले झरने की तरफ चलेंगे। अब देखिए अगर हम बात करें मंधार जलप्रपात, मंधार जलप्रपात जो है नर्मदा नदी पर खंडवा में बना हुआ है, और सॉरी खरगोन डिस्ट्रिक्ट में ही हांडिया बड़वाहा में बना हुआ है। मंधार जलप्रपात हांडिया बड़वाहा में खरगोन डिस्ट्रिक्ट में बना है, 12 मीटर ऊंचा है। नदी कौन सी है? नर्मदा है। इसके बाद बात करेंगे पूर्वा जलप्रपात, बहुत इंपॉर्टेंट, तमस नदी पर रीवा में बना हुआ है। ध्यान रखिएगा तमस नदी पर रीवा में बना हुआ है, 67 मीटर इसकी ऊंचाई है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा पूर्वा जलप्रपात किस नदी में बना हुआ है? तमस नदी पे। किस स्थान पे बना हुआ है? रीवा में। ऊंचाई कितनी है? 67 मीटर।
चलिए आगे बढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है भालकुंड जलप्रपात, बहुत पूछा जाता है। बेतवा की सहायक नदी है बीना, बीना पर भालकुंड जलप्रपात बना हुआ है राहतगढ़ जिला सागर में, राहतगढ़ जिला सागर में बना है, 38 मीटर ऊंचा है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा भालकुंड जलप्रपात किस नदी पर है? बीना नदी पर है, बेतवा की सहायक, 38 मीटर ऊंचा है, राहतगढ़ जिला सागर में। पूछा जाएगा रन्हे जलप्रपात कहां पर है? केन नदी पर छतरपुर में बना है। इस जलप्रपात के करीब खजुराहो एयरपोर्ट पड़ता है, खजुराहो एयरपोर्ट पड़ता है। 2017 में देश का सबसे पसंदीदा waterfall था, जिसे श्रेष्ठ हॉलिडे का पुरस्कार मिला। ठीक है, श्रेष्ठ हॉलिडे का पुरस्कार से इसे नवाजा गया 2017 में, रन्हे जलप्रपात, केन नदी, छतरपुर। देखिए कितना सुंदर फोटो में आपको नजर आ रहा है। अब बात करेंगे पाताल पानी दोस्तों, पाताल पानी जो है वो कहां पर है? चंबल नदी पर बना हुआ है इंदौर में। ठीक है, पचमढ़ी <coughs> पाताल पानी जो है कहां से आ गया ये छोड़ो। अब जो पाताल पानी जलप्रपात है वो कहां पर है? वो इंदौर में है। ठीक है, चंबल नदी पर है। अब इसकी खासियत यह है कि इसका नाम चेंज हो गया है, तात्या भील के नाम पर इसका नाम पड़ गया तात्या भील waterfall. ध्यान रखिएगा पाताल पानी का नाम क्या हो गया? चेंज हो गया है। ठीक है, अब इसका नाम क्या हो गया है? इसका नाम क्या हो गया? तात्या तात्या भील जलप्रपात। ठीक है, अप्सरा जलप्रपात कहां पे देखने को मिलेगा दोस्तों? पचमढ़ी पे मिलेगा, नर्मदापुरम में। ठीक है, इस जलप्रपात को परीफॉल भी कहा जाता है, अप्सरा परीफॉल कहा जाता है, नर्मदापुरम यानी कि होशंगाबाद में पचमढ़ी में पड़ता है। अब बात करेंगे जमुना जलप्रपात, बहुत इंपॉर्टेंट है। जमुना जलप्रपात से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका स्थानीय नाम waterfall है, बी waterfall, मधुमक्खी वाला। इसका पानी ऊपर से गिरता है, ऐसा चुपता है जैसे मधुमक्खी खा रही है, इसलिए इसे बी waterfall भी कहते हैं। तो जमुना जलप्रपात नर्मदापुरम यानी कि पचमढ़ी में है। इसका पानी पचमढ़ी शहरवासियों को पीने योग्य होता है, इसे बी फॉल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बी फॉल। तो बी फॉल का ही नाम क्या है? जमुना जलप्रपात। इसके बाद देखिए अमरगढ़ का जलप्रपात, ये सीहोर में पड़ता है, डेढ़ सौ फीट ऊंचा है अमरगढ़ का जलप्रपात। पूछा जाएगा अमरगढ़ का जलप्रपात कहां पर है? सीहोर डिस्ट्रिक्ट में। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब एक साथ हम लोग बहुत सारे जलप्रपात देख लेंगे, लिस्ट में है। देखिए अगर क्वेश्चन पूछा जाए पियाबन जलप्रपात कहां पर है? बीहड़ नदी पर है, रीवा में बना हुआ है। बहोली जलप्रपात कहां पर है? ये गौरमा नदी है, रीवा में बना हुआ है। इसका पांडव जलप्रपात केन नदी पर है, पन्ना में बना हुआ है। गाथा जलप्रपात केन नदी पर है, पन्ना में बना हुआ है। लक्ष्मण धारा नर्मदा नदी पर बना बना है अमरकंटक में। शंभुधारा अमरकंटक में। जारबानी बहुत इंपॉर्टेंट है, जारबानी जो जलप्रपात है नर्मदा नदी पर ही है, कहां पर? गुजरात में बना हुआ है नर्मदा नदी पर। दर्दी जलप्रपात खंडवा में है नर्मदा नदी पर। झाड़ीदहा जलप्रपात चंबल नदी पर इंदौर में बना है। शीतला माता चंबल नदी पर इंदौर में बना है। गांगुलपारा बैनगंगा नदी बालाघाट, बहुत इंपॉर्टेंट है गांगुलपारा, याद रखिएगा, बैन बैनगंगा नदी पर गांगुलपारा जलप्रपात बना हुआ है बालाघाट में। सुल्तानगढ़ जलप्रपात जो है वो पार्वती नदी पर बना हुआ शिवपुरी में। सुल्तानगढ़ जलप्रपात पार्वती शिवपुरी में। उषा जलप्रपात जमदार नदी टीकमगढ़ कुंद्रेश्वर।
उषा जलप्रपात कहां पर है? जमदार नदी पर है, टीकमगढ़ कुंदरेश्वर पर है। डचेस फॉल पचमढ़ी होशंगाबाद में है और राहतगढ़ जलप्रपात कहां पर है? सागर में। मध्यप्रदेश के जितने भी waterfall एग्जाम में पूछे जाते हैं या पूछे जाएंगे सब हमने 10 मिनट में कवर कर लिए। उम्मीद है कि आपसे एक क्वेश्चन बनेगा। अगर आप लोग दोस्तों चाहते हैं कि आपको मध्यप्रदेश कांस्टेबल और एसआई की तैयारी सिस्टमेटिक तरीके से संपूर्ण तैयारी, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे आपका रीजनिंग हो या पूरा का पूरा जीएस या साइंस पोर्शन हो, आप कंप्लीट एसआई और कांस्टेबल की तैयारी करना चाहते हैं तो कमेंट में जरूर करना, मैं कमेंट पढ़ूंगा। फिर उस आपके कमेंट के हिसाब से फिर हम लोग कोर्स बहुत शानदार तरीके से बनाएंगे जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है, चलिए, जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.